हमसे हमेशा जुड़े रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।
पचास लाख की अवैध शराब बरामद, 2 गिरफ्तार। बाड़मेर पुलिस द्वारा चलाए जा रहे अवैध शराब और मादक पदार्थों की तस्करी के विरुद्ध अभियान के तहत सिणधरी थाना पुलिस ने कार्यवाही करते हुए अवैध अंग्रेजी शराब के 1200 कार्टन जब्त कर 2 जनों को गिरफ्तार किया। वहीं ट्रक को भी जब्त किया। पुलिस के अनुसार सिणधरी सरहद में मेगा हाईवे पर एक ट्रेलर नंबर RJ 19 GB 2399 आता दिखाई दिया, जिसमें चालक और एक अन्य व्यक्ति सवार थे, जिसको पुलिस द्वारा रुकवाने की कोशिश की गई, लेकिन ट्रेलर चालक ने ट्रक भगा दिया, जिस पर पुलिस ने ट्रक का पीछा कर 1 किलोमीटर की दूरी पर ट्रेलर को रुकवा दिया और दोनों से ट्रक में भरे माल के बारे में पूछताछ की, लेकिन उन्होंने ट्रक में गेहूं भरे होने की बात कही और शराब की स्मेल आने के चलते पुलिस ने ट्रेलर सहित दोनों आरोपियों को दस्तयाब कर पायला चौकी पहुंचे, जहां पुलिस ने ट्रेलर की तिरपाल हटाकर तलाशी ली तो उसमें भारी मात्रा में शराब होना पाया गया। इस पर पुलिस ने ट्रेलर में भरे अवैध अंग्रेजी शराब के 1200 कार्टन सेल फॉर अरुणाचल प्रदेश जब्त कर लिए। वहीं पुलिस ने चालक सुरेश विश्नोई पुत्र कृष्णा राम विश्नोई उम्र 25 वर्ष निवासी वायद पुलिस थाना रोहित जिला पाली और दिनेश पुत्र हरचंद जाति विश्नोई उम्र 24 वर्ष निवासी नेहड़ा पुलिस थाना रोहित जिला पाली को गिरफ्तार कर लिया। पुलिस पूछताछ में आरोपियों से शराब को नारनालय हरियाणा से भरकर लाना बताया और सांचौर के पास सप्लाई करने बताया। पुलिस ने आबकारी अधिनियम के तहत सिणधरी पुलिस थाना में मामला दर्ज किया है। वहीं मामले में सिणधरी पुलिस थानाधिकारी गोपाल विश्नोई द्वारा अनुसंधान किया जा रहा है। शराब की अनुमति कीमत करीब 50 लाख आंकी गई है। बाड़मेर से जागरूक टीवी की रिपोर्ट।